तो दोस्तों आपका एक बार और स्वागत है मेरे इस चैनल में और आज हम कई सारे अपडेट मिले हैं उसके बारे में बात करेंगे और ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी और काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है जिस जो कि आप इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं क्या क्या टॉपिक है आज के। अगर आप Samsung Galaxy M fifty two use कर रहे हैं तो अगर आपके डिवाइस में कोई अपडेट आता है तो प्लीज़ उसको अपडेट मत कीजिए, क्योंकि आपके डिवाइस में भी ये आपको लाइन दिखाई दे रही होगी कुछ इस तरह से, वो आपके डिवाइस में भी मिल सकती है। और अगर ऐसा हुआ तो आपका बहुत मोटा खर्च होगा, इसलिए मेरा ये सजेशन रहेगा, आप अगर आप एम फिफ्टी टू यूज़ कर रहे हैं, अगर आपका कोई दोस्त यूज़ कर रहा है तो प्लीज़ उसको अपडेट आप मत कीजिए, क्योंकि इसमें लाइन की प्रॉब्लम आ चुकी है। अगली जो न्यूज़ निकल के आ रही है सैमसंग की तरफ से तो काफ़ी अच्छी है, जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आप। सिक्सटी फाइव what का जो चार्जर है वो सैमसंग का लीक हुआ है और I think अब सैमसंग ने सोच लिया है, क्योंकि उनकी जो सुपर फास्ट चार्जिंग है वो पच्चीस ट्वेंटी फाइव what तक है और कई सारे अभी जो फ्लैगशिप डिवाइस है उसमें आपको फोर्टी फाइव what की चार्जिंग मिल जाती है, लेकिन कुछ ज़्यादा नहीं है, पंद्रह मिनट का फ़र्क है। तो पंद्रह मिनट फ़र्क के लिए आप बयालीस सौ रुपये का को दोगे तो कुछ इस, इस हिसाब से है। बाकी सिक्सटी फाइव what की चार्जिंग देख लेते हैं। मुझे लग रहा है शायद ये एस ट्वेंटी फाइव जो सीरीज़ लॉन्च होगी ये उसके लिए है, तो I hope अगर सैमसंग ऐसा कर रहा है तो अच्छी बात है। बाकी आप कितना एक्साइटेड हो इसके लिए कमेंट में आप मेरे को ज़रूर बताएँ। अगला जो अपडेट है वो Galaxy S twenty four series के लिए है और इसमें One U I six point one point one जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे आप, ये कोरिया में मिल चुका है, तो बहुत जल्दी इंडिया में भी आने वाला है। इसमें ए आई की कुछ फीचर है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, तो कुछ ए आई से रिलेटेड और फीचर एनहेंस हुए हैं। देखते हैं ये कब तक आता है इंडिया में, जैसे ही आएगा मैं आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर दे दूँगा। अगर आप Samsung Galaxy M thirty four five G use कर रहे हैं तो उसके लिए नया अपडेट आया हुआ है और अपडेट साइज़ की बात करें तो फ़िलहाल इन्फॉर्मेशन में नहीं है, यही अपडेट है कि अपडेट आया हुआ है। अगर आप app M thirty four use कर रहे हैं तो अबाउट डिवाइस में जाइए, सॉफ्टवेयर अपडेट में आपके में अगर कोई डिवाइस अपडेट आया हुआ है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएँ, जिससे क्लियर हो सके कितने एम बी का अपडेट है, और सिक्योरिटी पैच है या कुछ वैसा अपडेट है, तो यही है। बाकी my battery down from five percent to one percent in a minute, तो ये कुछ प्रॉब्लम है दोस्तों। अगर आप सैमसंग यूज़ कर रहे हैं तो आपको अच्छी तरह मालूम हो, जैसे ही आपका डिवाइस फाइव परसेंट पर आता है और उसके बाद एक परसेंट आने में वो कुछ ही मिनटों में अगर ऐसा हो रहा है तो चिंता मत कीजिए, ये सभी के साथ है। मेरे साथ भी सेम ऐसा ही होता है, जब फाइव परसेंट पे मोबाइल आ जाता है मेरा मेरा एस ट्वेंटी वन प्लस था, अभी फ़िलहाल एस ट्वेंटी प्लस यूज़ कर रहा हूँ मैं, तो यही सेम प्रॉब्लम है दोस्तों, ये कुछ चिंता वाला विषय है नहीं। फाइव परसेंट पे आने के बाद धीरे धीरे उसका पता भी नहीं पड़ता, एकदम स्लो हो जाता है। बाकी आप बताइए अगर आपके डिवाइस के साथ ऐसा है या नहीं कमेंट में।